है। पूर्व की भांति समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री अखिलेश यादव जी के कुशल नेतृत्व में बहुत बड़ी तादाद में आज पुनः समाजवादी पार्टी में सम्मानित नेतागण आए हैं, जिनके नाम मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। वह आज सब माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी में शामिल होने के लिए आए हैं। उन सभी का भी मैं स्वागत करता हूं। सर्वश्री राकेश त्यागी, पूर्व मंत्री, उत्तर प्रदेश। वो है राकेश त्यागी जी, पूर्व मंत्री, उत्तर प्रदेश। सियाना सम्मानित साथियों, श्री राकेश त्यागी जी, श्री अरशद खान जी, श्री अश्विनी शर्मा जी सहित बड़ी तादाद पर समाजवादी पार्टी में शामिल होने आए हैं। मैं उन सभी का स्वागत करता हूं और माननीय सलीम शेरवानी जी से अनुरोध करता हूं कि वो आए हुए सभी पार्टी में शामिल होने आए हुए सभी लोगों का स्वागत करते हुए और अपनी बात रखेंगे और उनके नाम भी प्रस्तुत करने की कृपा करेंगे। माननीय सलीम शेरवानी साहब।
बहुत बहुत शुक्रिया अध्यक्ष जी। मैं अपनी समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष भाई अखिलेश यादव जी का बेहद दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने हम सबको मौका दिया कि उनकी लीडरशिप, उनके नेतृत्व में हम लोग उनका एक हिस्सा बने और ये जो लड़ाई लड़नी है 2022 को, इसको हम बहुत मजबूती से इसको लेके आगे बढ़ें। मुझे बहुत खुशी है कि बहुत सारे लोग आज हमारे साथ, राकेश त्यागी जी जो एक्स मिनिस्टर हैं यूपी के बुलंदशहर से, त्यागी जी आप हमें जा रहे हैं। हमारे ठाकुर रणबीर सिंह जी, अरश-, अरशद खान साहब, अरशद खान साहब हमारे एक्स एमएलए हैं पुर से। हमारे अश्विनी शर्मा साहब जो असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी से हैं और इन्होंने एक्स डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं अलीगढ़ के। हमारी विमलेश कुमारी जो चंदौसी से चुनाव लड़ी थी, हमारे अनीस अहमद इंजीनियर साहब, हमारे भरम स्वरूप सागर साहब जनरल सेक्रेटरी रहे हैं यूपी से, हमारे बच्चू सिंह निषाद साहब, हमारे हेमंत निषाद साहब, हमारे रविंद्र कश्यप साहब, हमारे उत्तम चंद राकेश लोधी जी, कहाँ हैं? पीछे वाले हॉल में, तुमको बुला लेते? हाँ बुला लो, बुला लो। अयाज शेरवानी साहब, एक बहुत मजबूत नौजवानों की टीम हमारे साथ जुड़ रही है। सैयद फरहान अली हमारे ये स्टेट वाइस प्रेसिडेंट हैं एनएसयूआई के, इनके साथ जाहिद, जाहिद गाजी साहब, ये डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं एनएसयूआई बदायूं के, Nikhil Kumar district president NSUI Bareilly, Jaspal Singh district president NSUI Pilibhit, हमारे दिनेश वर्मा साहब, अच्छा, हमारे ब्रजेश गौतम, ये पूर्व संघ मंत्री फिरोजाबाद अलीगढ़ के हैं, और दिनेश प्रजापति वो भी नहीं आ पाए। उसके साथ साथ आप लोगों के साथ बहुत सारे लोगों ने आज हमें, हमारे साथ फैसला किया है ज्वाइन करने का। हमारी विमलेश कुमारी जी जो हैं, इनके साथ मयंक जैन साहब हैं, रईस अहमद साहब हैं, बाबू राम हैं, तरुण कुमार वैश्य हैं, राहुल कुमार वैश्य हैं, अतुल कुमार वैश्य हैं, जावेद अशरफ साहब हैं, मुजम्मिल खान साहब हैं, विकास यादव साहब हैं, देवशरण शर्मा साहब हैं, अमर सिंह यादव साहब हैं, हमारे सुधीर कुमार देखू साहब हैं, नवनीत वैश्य साहब हैं, जितेंद्र कुमार हैं, ब्रजेश नंदन हैं, राजेश गुप्ता हैं, गुलाम मोहम्मद साहब हैं। हमारे भरम स्वरूप सागर साहब और हमारे इनके अनीस इंजीनियर साहब के साथ बहुत सारे लोग बरेली से, जिसमें महानगर के बीएसपी और सब ये लोग बीएसपी से हैं। मोहम्मद खालिद साहब हैं, ये BSP Bareilly, Arjun Singh T two member जिला परिषद पंचायत बीएसपी, विश्वपाल सिंह फरीदपुर बरेली एक्स मंडल अध्यक्ष बीएसपी, एनसी विश्वकर्मा बरेली से नए समाज बीएसपी, अनिल ठाकुर बरेली से बीएसपी से, जितेंद्र पाल सिंह सोनकर बरेली एक्स महानगर महामंत्री बीएसपी से, सुरेंद्र सोनकर बरेली से जिला महामंत्री बीएसपी से, लल्लन खान मुस्तफ़ा बरेली सभासद बीएसपी से, श्री अब्बास अली बरेली कांग्रेस से, विपिन शर्मा फरीदपुर बरेली मंडल अध्यक्ष ब्राह्मण समाज बीएसपी से, सुशील शर्मा फरीदपुर से, श्री खयूम मौर्य बरेली से, श्री सोनपाल दिवाकर साहब ex MLA, Shri M Chandra Bareilly ex मंडल अध्यक्ष बामसफ से, श्री हरि सिंह वर्धन शाहजहानपुर से, दिनेश गौतम साहब, विपिन तिवारी साहब, टिक्कम हसन खान साहब, अमित राजपूत साहब, पीलीभीत से ताहिर चेयरमैन साहब, कल्याण सिंह सरोज साहब और बहुत सारे लोग हैं बरेली, शाहजहाँपुर और पीलीभीत से जो दूसरे हॉल में बैठे हैं और अध्यक्ष जी जाके उनसे वहाँ मिलेंगे। हमारे ये उत्तम चंद राकेश लोधी, ये स्टेट प्रेसिडेंट हैं अखिल भारतीय लोधी महासभा उत्तर प्रदेश से और 2017 में इलेक्शन भी लड़े थे। इन्होंने भी हमें समर्थन किया है और हमारी पार्टी समाजवादी पार्टी को मजबूत करने के लिए कहा है। मैं आप सबका बहुत दिल से स्वागत करता हूं। अब मैं अध्यक्ष जी से दरख्वास्त करूंगा कि दो लफ्ज़ हम लोगों की हिम्मत बढ़ाने के लिए ज़रूर कहें। अरे एक सौ
बोल दीजिए, बोल दीजिए।
मेरा बिल्कुल, मेरा बहुत ही करीबी और मैं भूल जाता हूँ, उसको शिकायत हमेशा हो जाती है। <laughs> खड़े हो साजिद, <laughs> फिर वो रह जाएगा। साजिद अली ये हमारे डिस्ट्रिक्ट बदायूं के अध्यक्ष थे और बहुत चौरासी से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। और रिजवान, रिजवान कहाँ है?
ये लौट आए, लौट आए, लौट, लौट आए, ज्वाइन नहीं कर रहे, ये लौट आए।
हाँ हाँ रिजवान, हाँ <laughs> लौट है। और, और रिजवान परवेज़ अध्यक्ष जी आप इनसे मिले थे जिनके सब मेडिकल कॉलेजेस वगैरह वहाँ चल रहे हैं।
<laughs> ये याद है मुझे, याद है, याद है, याद है, हाँ याद है मुझे।
ये भी बीएसपी से छोड़ के आज हमारे साथ आए हैं।
नहीं, बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो लौटे हैं।
हम्म? फिर वो सब कहना चाहिए क्या है?
हाँ कह दो, अगर अकेली महिला है तो कह दीजिए आप। मैं हम्म, हम्म।
अरे तारिक, तारिक का नाम भी रह गया। एक मिनट, सॉरी।
बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मंच पर मौजूद समाजवादी पार्टी के हृदय हमारे बड़े भाई श्री अखिलेश यादव जी, मैं जरा जोरदार तालियों से सबसे ज़्यादा उनका इस्तकबाल कराना चाहती हूँ। और हमारे नेता और कांग्रेस पार्टी में जितने लोग हमारे साथी हैं आज समाजवादी ज्वाइन कर रहे हैं, मेरी तरफ से सभी का हार्दिक अभिनंदन। और आशा करती हूँ कि 22 में साइकिल की दौड़ पूरी करते हुए हम इन हाथों से उठाकर उस कुर्सी को अखिलेश भैया जी को दें, ऐसी कामना के साथ मैं शुभकामना देती हूँ। संकल्प लेते हैं हम लोग कि 22 में साइकिल आएगी और हमारे प्रदेश में खुशहाली लाएगी। इस नारे के साथ हमें अपने क्षेत्र में निकल जाना है। और मैं सिर्फ एक इच्छा अपनी यहाँ रखना चाहती हूँ कि जो सम्मान इस मंच से हमें दिया जा रहा है, मैं आप सभी लोगों की हार्दिक आभारी हूँ। खास तौर से समाजवादी पार्टी के हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय, मैं दिल से, दिल की गहराइयों से आपका स्वागत करती हूँ और मैं वादा करती हूँ कि आज जिस तरीके से मैंने पुरानी पार्टी में पूरे दिल और हृदय से कार्य किया था, मैं उसी निष्ठा और पूरी ईमानदारी के साथ मैं पार्टी के साथ खड़ी रहूँगी और पूरी ईमानदारी के साथ बूथ तक कार्यकर्ता को खड़ा करने का काम करूँगी। मैं आपसे भरोसा दिलाती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया और पुनः सभी के लिए हार्दिक अभिनंदन और जितने मेरे साथी हैं ज्वाइन कर रहे हैं आपको बहुत बहुत बधाई। शुक्रिया।
मैं सबसे पहले हमारे साथ बैठे आदरणीय सलीम शेरवानी साहब और बाईं तरफ पूर्व सांसद अंबेडकर नगर त्रिभुवन जी और आज जितने भी साथी अन्य दलों को छोड़कर के समाजवादी पार्टी में शामिल हो रहे हैं, मैं एक-एक नेता का, एक-एक कार्यकर्ता का और उनके साथ जितने भी सहयोगी साथी आए हैं, मैं उन सब का स्वागत करता हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ, बहुत-बहुत बधाई भी देता हूँ। साथ ही साथ आप में से कई लोगों से कई बार मुलाकात हुई थी और इधर फॉर्मली हम ज्वाइनिंग नहीं हो पाई थी। मुझे खुशी है आज कि प्रदेश के अध्यक्ष नरेश उत्तम जी ने और पार्टी के लोगों ने कुछ साथियों को आज सदस्य बनाया है। आज सदस्य बनने पर समाजवादी पार्टी में आप शामिल हुए हैं। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद और शुभकामनाएँ देता हूँ। जहाँ तक सवाल चुनाव का है, 2022 उत्तर प्रदेश का चुनाव देश का चुनाव होगा। जैसा कि बंगाल में देखने को मिल रहा है, भारतीय जनता पार्टी किसी भी स्तर पर जाकर के चुनाव लड़ती है। भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला करने के लिए समाजवादी पार्टी ने लगातार संघर्ष किया और लगातार ये प्रयास किया है कि कोई भी समाजवादी पार्टी में शामिल होना चाहेगा, समाजवादी पार्टी में उसको जोड़ने का काम हम सभी मिलकर के करेंगे। आज जब हम और आप मिल रहे हैं, उस समय जिस समय हम और आपकी मुलाकात हो रही है, प्रदेश और देश में न जाने कितने लोग आज तकलीफ और परेशानी में हैं। रात से लेकर के सुबह तक और पिछले चार पाँच दिन से लगातार लोग तकलीफ में हैं। जो अखबारों में पढ़ने का मिल रहा है, जो टीवी पे थोड़ा बहुत देखने को मिल रहा है, Social Media भरा पड़ा है।
और व्यक्तिगत संपर्क करने से जो जानकारी मिल रही है, ये वैश्विक महामारी ने एक बार फिर हम सबको घेर लिया है और ऐसे चक्रव्यूह में फंसा दिया है कि अब इससे बाहर कैसे निकलें। हम जब आप मिल रहे हैं, दुखद है कि बहुत सारे लोगों की जान गई है। हमारे बीच काम करने वाले पूर्व सांसद श्यामाचरण गुप्ता जी राजनीति में लगातार काम करते रहे जनता के लिए, उद्योग में जो भी कर सकते थे उद्योग में भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। न जाने कितने लोगों को नौकरी, रोजगार और काम से जोड़ा था। आज वो हमारे बीच में इसलिए नहीं क्योंकि कोरोना से उनको संक्रमण हुआ और कोरोना का इलाज कराते कराते उनकी जान चली गई। ऐसे बुरे दिन, ऐसे काले दिन, ऐसे तकलीफ भरे दिन हमने आपने कभी नहीं देखे होंगे। और जिस तरीके का संकट आ रहा है, जो गरीब है सबसे ज़्यादा तकलीफ में है, जो गरीब है उसको रोजी रोटी, रोजगार, गरीब को ये समझ में नहीं आ रहा कि हम रोजगार से आगे अपना जीवन यापन करें, कुछ काम काज कर लें या बीमारी से बच लें। और जिन्हें इंतजाम करना चाहिए था वो स्टार प्रचारक बनकर के दूसरे प्रदेश में झूठ बोलने के लिए निकल पड़े हैं। उत्तर प्रदेश के हालात क्या हैं? दवाइयां नहीं हैं, अस्पताल में एडमिट नहीं हो सकते, जो आपको बहुत ज़रूरत की दवाई है वो पर्याप्त है ही नहीं, टेस्ट नहीं हो पा रहे। और अगर टेस्ट हो भी रहे हैं तो जिस समय उनका रिजल्ट आना चाहिए था, रिजल्ट में भी डिले कर रहे हैं। और वैक्सीन लग जाने के बाद भी लोग इस बीमारी से परेशान हैं, बीमार हो गए। अगर लखनऊ की जो प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, अगर उस इंस्टीट्यूशन के लोग भी ऐसी बीमारी से तकलीफ में चले जाएं तो आखिरकार आम जनता का इलाज कौन करेगा? अस्पतालों की जो दुर्दशा की है, क्योंकि सरकार ने कोई तैयारी नहीं की, सरकार अपनी वाहवाही में रही। जब बीमारी खत्म हो जाती तो वाहवाही होती तो ठीक था, लेकिन बीमारी को छिपा करके, आंकड़ों को छिपा करके, जानकारी को छिपा करके और अपनी वाहवाही की खुशी मना रहे थे। क्या कोई ये सोच सकता है वैक्सीन की जगह जो वैक्सीन लगनी चाहिए थी वो कुत्ते वाली दवाई लग जाए? इससे दर्दनाक, इससे खराब क्या हो सकता है? और फिर आखिरकार सरकार की जो जिम्मेदारी है वो सरकार क्यों नहीं जिम्मेदारी निभा रही है? इनके लिए चुनाव जरूरी है, जान जरूरी नहीं है। जब इन पर पर्याप्त समय था, पर्याप्त बजट था, पर्याप्त इंतजाम करने का वक्त था, इन्होंने इंतजाम नहीं किया। इसकी वजह से पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश के गरीब आम लोग परेशान हैं, जिन्हें ना अस्पताल मिल रहा है, न दवाई मिल रही है, न वैक्सीन हो पा रही है और ना ही वैक्सीन के लगने के बाद उनके बचाव के लिए कोई सरकार फैसला ले रही है।
इसलिए हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में उत्तर प्रदेश की जनता बदलाव की तरफ देखेगी और इतने साथी जो आए हैं, जो लगातार समाजवादी पार्टी में जुड़ रहे हैं, ये बदलाव की तरफ ले जा रहे हैं, एक अच्छे उत्तर प्रदेश और खुशहाली और तरक्की वाले उत्तर प्रदेश की तरफ ले जा रहे हैं। मैं एक बार फिर एक एक नेता का, एक एक कार्यकर्ता का जो इनके साथ शामिल हो रहा है, मैं उनको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
अखिलेश जी, चौथे चरण की वोटिंग आज पश्चिम बंगाल में हो रही है, तो लगभग काफी हद तक तस्वीर साफ हो गई है। भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं पे हमला किया गया ऐसा वो बता रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि क्या कुछ आगे हो सकता है?
भारतीय जनता पार्टी बंगाल में हार रही है और बंगाल की जनता एक बार फिर ममता बनर्जी को जिता करके वहाँ की मुख्यमंत्री बनाएँगे। और हम भी यहाँ से उत्तर प्रदेश से समाजवादी लोग अपील कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी जैसी पार्टी को हराएँ। आज इनके पास महँगाई का जवाब नहीं है, आज इनके पास किसान के तीन कानून जो लागू हुए हैं उनको कैसे किसान हित में ये बताने का कोई रास्ता नहीं उनके पास। ये काले कानून हैं। बीमारी से लड़ने के लिए कोई पर्याप्त इंतजाम नहीं किया। महँगाई डीजल पेट्रोल की इतनी बढ़ गई जिसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता, उसका कोई जवाब नहीं है। सब कारखाने उद्योग जो लाभ वाले थे सब बेचे जा रहे हैं, उसका कोई जवाब नहीं है। तो इसीलिए जानबूझ करके भारतीय जनता पार्टी जनता को गुमराह करती है।
अखिलेश जी, प्रशांत किशोर का एक ऑडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जो मोदी हैं वो बंगाल में ज्यादा लोकप्रिय हैं और वो जीत सकती है उनकी पार्टी।
जितना ममता बनर्जी जी लोकप्रिय हैं उतना कोई लोकप्रिय नहीं है बंगाल में।
सर, सरकार कोविड उत्सव मनाने जा रही है टीकाकरण का 11 से लेके 14 अप्रैल। शहर भर में होर्डिंग लगी है, होर्डिंग की पंचलाइन ये है सबसे ऊपर, ज्योतिबा फुले जी के जन्मदिन से लेकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जन्मदिन तक ये उत्सव मनाया जाएगा। तो क्या टीका उत्सव और पॉलिटिकल उत्सव या सियासी उत्सव सा नजर आ रहा है?
क्या सरकार ये बताएगी कि शामली में उत्तर प्रदेश में वैक्सीन लगनी थी, उसमें आपने कौन सा इंजेक्शन लगा दिया? क्या सरकार ये बताएगी कि अपने टेक्निकल स्टाफ को इतनी तैयार किया था कि गरीब जनता को सही समय पर दवाई, सही समय पर सुझाव, सही समय पर इलाज दे देंगे? और सरकार को ये बताना चाहिए कि उनकी जो प्रेस्टिजियस कॉलेजेस हैं, जिनकी जिम्मेदारी थी कि गरीब को मदद मिलेगी, कोरोना के समय पर उनकी, अ, सही इलाज होगा, आप बताइए कि कौन सी इंस्टीट्यूशन बची है जहां पर इतने बड़े पैमाने पे न लोग हो गए हों संक्रमित? आखिरकार ज-, सरकार के पास जवाब क्या है? सरकार जो उत्सव मना रही है, आपको याद होगा इन्होंने वो भी उत्सव मनाया था जिसमें थाली और न जाने क्या-क्या बजवाया था। क्या कोरोना उससे चला गया?
जो वैक्सीन की तैयारी करनी थी, जो अस्पतालों की तैयारी करनी थी, जो दवाई की तैयारी करनी थी, आज अगर ज़रूरतमंद को सबसे महत्वपूर्ण दवा चाहिए हो तो वो दवाई अवेलेबल नहीं है। अगर आज अस्पताल की ज़रूरत हो बेड की तो बेड नहीं है। क्या सड़कों पे नहीं मरीज पड़ा हुआ है? लाइन लंबी लंबी लगी हुई है। क्या इंतजाम किया सरकार ने? और तब जब उत्तर प्रदेश में और दिल्ली में सरकार एक ही पार्टी की है, और फिर किस बड़े पैमाने पर करप्शन हुआ है वो एक विषय अलग है। जो कोरोना के समय पर जो चीज़ ली गई, जो दवाइयाँ, जो इंस्ट्रूमेंट्स लिए गए, जो मेडिकल इक्विपमेंट्स लिए गए, क्या बड़े पैमाने पे बेईमानी नहीं हुई उसमें? क्या उत्सव मनाएँगे? ये उत्सव और प्रचार से ही सरकार चला रहे हैं।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, लगातार विधायकों के साथ बदसलूकी के घटनाएँ जो हैं वो सामने आ रही हैं।
बंगाल में बीजेपी ने जिस तरह का प्रयोग किया है
अभी एक पड़ोसी जिले प्रतापगढ़ से घटना आई है जहाँ विधायक को ने आरोप लगाया है कि पुलिस कप्तान ने उसको मारा है। इस संदर्भ में आप
वो विषय नहीं है, विषय कोरोना बड़ा विषय है। आज लोगों की जान ज़्यादा जा रही है।
अध्यक्ष अध्यक्ष जी बीजेपी ने
अखिलेश जी, प्रधानमंत्री ने दुनिया की कई प्रोडक्ट्स को वैक्सीन दी है, पहले भेजी थी और आज वैक्सीन की कमी है देश में। क्या प्रधानमंत्री ने अपनी अंतर्राष्ट्रीय छवि चमकाने के लिए देश में वैक्सीन की परवाह नहीं करी और स्टोरेज यहाँ कम था उसके बावजूद
आपको चिंता इस बात की करनी चाहिए, कोरोना टीके के नाम पर तीन महिलाओं को लगा दिया रेबीज का टीका। टीके कम पड़े, किसी इलाके में दो तीन दिन से टीके पहुँचे ही नहीं हैं। कोरोना टीके के नाम पर वो तो वही सेम न्यूज़ है। टीके के दोनों खुराक लेने के बाद भी यूपी में स्वास्थ्य विभाग के मुखिया हुए संक्रमित।
अध्यक्ष जी बीजेपी
चालीस डॉक्टर एक जगह संक्रमित, पच्चीस डॉक्टर एक जगह संक्रमित।
वो तो संख्या लगातार बढ़ रही है।
प्रधानमंत्री ने कहा पैंतालीस साल से हर व्यक्ति को लगवाना है टीका उत्सव है, तो आपको क्या लगता है टीका लगवाएँगे?
अध्यक्ष जी बीजेपी ने जिस तरह से बंगाल में प्रयोग किया है, समाजवादी पार्टी कितना तैयार है उससे मुकाबला करने के लिए?
क्या चीज़?
बीजेपी ने जिस तरह से बंगाल में नया प्रयोग किया है, उससे निपटने के लिए समाजवादी पार्टी कितना तैयार है?
आ, अभी हम बता देंगे तो बीजेपी जान जाएगी, लेकिन ये हम आपको बता दें उत्तर प्रदेश से भारतीय जनता पार्टी का सफाया होगा, क्योंकि आज भारतीय जनता पार्टी पर जवाब नहीं है महँगाई का। क्या भारतीय जनता पार्टी बता सकती है कि डीजल पेट्रोल क्यों महँगा हुआ है? क्या भारतीय जनता पार्टी ये बता सकती है खाद और डीएपी की महँगाई क्यों हो रही है? क्या भारतीय जनता पार्टी ये बता सकती है कि मीटर ठोक करके और बिजली का बिल महँगा कर दिया? आपने यहाँ पर प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति न जाने कितना पैसा खर्च किया आपने इन्वेस्टमेंट मीट पर, क्या कोई इन्वेस्टमेंट आया उत्तर प्रदेश में? तमाम नौजवान जिनको नौकरी रोजगार चाहिए, क्या आपने रोजगार का इंतज़ाम किया? तो ये बड़े सवाल हैं जिनका जवाब उनके पास नहीं है, और यही नहीं सवालों का जवाब उत्तर प्रदेश की जनता आने वाले समय में देगी। नौजवान तैयार है, किसान तैयार है, और इतना अन्याय उत्पीड़न, इतना लोगों का अपमान, किसी सरकार ने इतना अपमान नहीं किया होगा जितना इस सरकार में अपमान हो रहा है। आप सरकार के खिलाफ सच्चाई बोल देंगे तो आप अपमानित हो जाएँगे।
दलित दिवाली का एक फैसला लिया, फिर आपने फिर Twitter पर ट्रेंड कराया गया अगेंस्ट आपके, और आप बाबा साहब वाहिनी के भी गठन का आपने ऐलान किया, तो मकसद क्या था?
समाजवादी पार्टी और समाजवादी पार्टी के तमाम हमारे पूर्वज और हमारे तमाम पुराने नेता, और सबसे बेहतर उदाहरण यही है कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी दोनों मिलकर के काम करना चाहते थे। एक समय ऐसा आया था कि दोनों ने फैसला लिया कि दोनों मिलकर के काम करेंगे। वो परिस्थिति और समय नहीं मिला जिसकी वजह से दोनों विचारधाराएँ एक नहीं हो पाईं। मुझे खुशी इस बात की कि समाजवादी पार्टी पूरा संगठन आने वाले समय में दिवाली का आयोजन होगा और नाम तो कुछ भी हो सकता है, नाम पे शिकायत हो सकती है, लेकिन नाम तो हम कहें कि बाबा साहब के नाम पर अंबेडकर दिवाली हो सकती है, हमारा समता दिवस के नाम से हो सकता है, हम नाम तो कोई भी कर सकते हैं। संविधान रक्षा दिवस हो सकता है, सामाजिक समता दिवस हो सकता है, बहुजन सम्मान दिवस हो सकता है, अंबेडकर दिवाली हो सकती है, संविधान दिवाली हो सकती है, स्वजन दिवाली हो सकती है। लेकिन जो ट्रेंड कराने वाले लोग थे वो बीजेपी कांग्रेस के लोग थे। एक एक हैंडल देखिए आप। समाजवादी पार्टी अगर बाबा भीमराव अंबेडकर जी के मानने वाले लोगों को, अनुयायियों को अगर गले लगा रही हैं तो आखिरकार बीजेपी और कांग्रेस को क्या तकलीफ है? भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के लोग बताएँ कि उन्हें तकलीफ क्या है, और मुझे ये बताएँ क्या 14 तारीख को बाबा भीमराव अंबेडकर जयंती के दिन वो दिया जलाएँगे कि नहीं जलाएँगे? उनके सम्मान में ये बीजेपी और कांग्रेस के लोग दिया जलाएँगे कि नहीं जलाएँगे? ये सबसे बड़ा सवाल है।
अध्यक्ष जी, जैसे इटावा में अभी जिला पंचायत सदस्य के चुनाव में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी और सपा ने
चलो अच्छा, सदस्य तक पहुँचे, प्रधानी तक नहीं गए तुम।
कॉमन कैंडिडेट उतारे हैं, तो क्या इसे विधानसभा
मैंने आपको कितनी बार मैं बताऊँ, समाजवादी पार्टी की कोशिश होगी सभी दलों को साथ ले लें, सभी लोगों को साथ लेकर के चलें, जो भी छोटे दल हैं उनको साथ लेकर के चलेगी।
आए बीस पच्चीस लोग मिल रहे।
इसीलिए आपने देखा ये प्रयास हुआ है। हमारे बरेली के हैं, सागर हमारे पुराने थे, पार्टी में शामिल आ गए, शेरवानी जी हमारी पार्टी में थे, दोबारा आ गए, ये एनएसआई का हमारा अध्यक्ष है जो मिला कई बार, साथ आ गए, ये सिख समाज के हैं, निषाद समाज के हैं, ब्राह्मण समाज चेतना परिषद है, ये हमारे तारिक भाई हैं। आज क्यों तारिक भाई आप नाम बोले थे कि हमारा नाम नहीं ले रहे हो आप? अच्छा तो आज के हैं आप, इसलिए बहुत सारे लोग हैं, हर समाज के लोग हैं कि उन बातों में मैं नहीं जाना चाहता हूँ कि समाज की बात करूँ फिर सब मैं कहूँ तो किसी का नाम छूट जाए, मेरे से नाराज़गी हो जाए। इसलिए जितने लोग मेरे सामने बैठे हैं मैं उन सब का स्वागत करता हूँ, बधाई देता हूँ। इससे पार्टी को ताकत मिलेगी और लोग जुड़ेंगे और लगातार जोड़ने का काम समाजवादी पार्टी करती रहेगी।
अखिलेश जी अस्पतालों में ओपीडी बंद कर दी गई है, मरीज गरीब मरीज कहाँ इलाज कराने जाए?
अखिलेश जी आपने
यही बात हम कह रहे हैं, इसीलिए उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है कि स्टार प्रचारक हैं, उन्हें चिंता उत्तर प्रदेश की नहीं है, प्रधानी का चुनाव लड़ा रहे हैं बंगाल में जाकर के। जिस प्रदेश में कानून व्यवस्था चौपट हो गई हो, महिलाएँ सुरक्षित ना हो, बेटियाँ सुरक्षित ना हो, मेडिकल का पूरा पूरा कोलैप्स कर गया हो, और वो आपके विकास की गाथाएँ कर रहे हैं वहां पर।
अखिलेश जी, मुख्तार के मामले पे आपने कहा था कि सरकार में न्याय मिलना मुश्किल है, पर वो वापस आ चुका है और पूरा सेफली है। आप इसको इसको लेकर के क्या
मुझे उम्मीद है कि न्यायालय, अ, म-, न्यायालय से न्याय मिलेगा और भारतीय जनता पार्टी की सरकार से आप किसी को न्याय की उम्मीद नहीं कर सकते हैं। आप अभी हमारे एक साथी ने जो पीछे पूछा कि एक विधायक को कपड़े उतार करके जमीन पर लेटना पड़ गया, अब उसका पक्ष कुछ भी हो सकता है, लेकिन क्या इस सरकार में न्याय की उम्मीद कोई कर सकता है? जब कोर्ट ये कहे कि एनएसए फर्जी लग रहा है, गलत तरीके से लगाया जा रहा है। एक मुकदमा आप पहले दिन से हम और आप मिल रहे हैं, जिस समय से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी थी उस दिन से हम और आप मिल रहे हैं, उस दिन से लगातार कह रहे हैं कि किस तरीके से झूठे मुकदमे लगाए जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में, किस तरीके से फेक इनकाउंटर हो रहे हैं, किस तरीके से आईपीएस, आईपीएस पे भ्रष्टाचार का आरोप लगा रहा। आज महाराष्ट्र में देखिए, अगर भ्रष्टाचार का आरोप लगाए क्या हालत हो गई है, और उत्तर प्रदेश की तो रिपोर्ट ही नहीं पता है वो कहाँ है। आईपीएस फर्जी बन के विधानसभा में टेंडर बांट रहे थे, आपको नहीं पता क्या? उत्तर प्रदेश की जनता ने देखा है कि किस तरीके से ये सरकार काम कर रही है। कौन नहीं जानता कि आजम खान साहब के ऊपर मुकदमे लगे हैं, फर्जी मुकदमे लगाए हैं, जमीन के मामलों को लेकर के कोई मुकदमा लगा दे। ये कैसे हो सकता है कि पुरानी सरकार के, पुरानी कैबिनेट के फैसले उस समय उस सरकार में सही थे, इस सरकार में गलत हो गए?
अखिलेश जी, अयोध्या के बाद अब ज्ञानवापी मस्जिद का मामला सामने आया, एएसआई उसका सर्वेक्षण करने जा रही है, इसको कैसे देखते हैं?
उत्तर प्रदेश चुनाव के लगता दिन कम है, चुनाव करीब आ गया है।
प्रधानमंत्री ने कहा है कठिन सवाल पहले हल करना चाहिए। सबसे कठिन सवाल क्या है इस वक्त देश के सामने?
कठिन सवाल यही है कि भारतीय जनता पार्टी हटे यहाँ से। और मैं एक बार फिर सब आपको स्वागत करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ आपका। सब लोग आ जाएं, फोटो हो जाएगी, आ जाओ कम। और दोनों लोग, लोगों को मैं बधाई देता हूँ। एक दीपचंद जी हैं, उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। दूसरे साथी हैं शबी हैदर जी, उनको बहुत बहुत बधाई। कौन है? अरे तुम्हारा जन्मदिन है तो तुमने क्या सवाल पूछा? यहाँ आइए जन्मदिन वालों, बहुत शुभकामनाएं। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। अच्छा, अच्छा, हम्म, अच्छा, अभी नहीं, हाँ।
चलिए धन्यवाद। सभी हैदर आइए ना, तुम क्यों पीछे रह रहे हो? बहुत बधाई। कौन सा जन्मदिन है तुम्हारा? इक्कीसवां? इक्कीसवां। दीपचंद, ओहो, 110 किलो। कितना? नहीं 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 नहीं, मान ही नहीं सकता मैं। हैं 100 से ऊपर। चलिए बहुत बधाई है, बहुत बधाई, बहुत बधाई। नहीं, इससे ये है ना कि नाम से परिचय भी हो जा रहा है, तो ये फ़ायदा भी है। हाँ हाँ हम्म हम्म।